नमस्कार दोस्तों, आपको हमने पिछले वीडियो में बताया था कि आप ट्विटर को कैसे इंस्टॉल करें और एक बेसिक ट्वीट कैसे करें। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि विभिन्न सोशल मीडिया पर जो आपको मैसेज मिलते हैं, आप उन्हें कैसे कॉपी कर करके ट्वीट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि आप व्हाट्सएप से कैसे ट्वीट कॉपी करके पेस्ट करें। इसमें जिस पे भी आपको मैसेज मिला हुआ है उसको आप ओपन कीजिए। यहाँ आपको ये मैसेज मिले हैं, तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने ऊपर एक टेक्स्ट मैसेज है, इसे हमें कॉपी करना है। इसे यहाँ से हम प्रेस करेंगे और ऊपर डबल पेज का एक आइकन है, इसे हम प्रेस करेंगे तो इससे आपका मैसेज कॉपी हो जाएगा। ट्विटर ऐप ओपन कीजिए। इसके बाद यहाँ गोल सर्कल में प्लस आइकन और एक पंख है, इसे आप प्रेस कीजिए और यहाँ आपको अपनी उंगली दो सेकंड के लिए प्रेस करके रखनी है। प्रेस करने के बाद ऑप्शन खुलेगा पेस्ट, यहाँ पेस्ट पे प्रेस कीजिए। आपका यहाँ मैसेज पेस्ट हो गया है। यहाँ आप इसमें कुछ ना कुछ फेरबदल कर दें ताकि आपका ट्वीट जेन्युइन लगे और ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो सके। तो यहाँ हम इस पर स्टे होम स्टे सेफ के बाद एंटर करते हैं और यहाँ कुछ टाइप करेंगे। यहाँ टाइप करने के बाद हम सिंपली ट्वीट पर प्रेस करेंगे। यहाँ हमारा ट्वीट हो चुका है। अब हम बात करते हैं, यदि आपको व्हाट्सएप पर कोई डॉक्यूमेंट प्राप्त हुआ है तो आप उसका ट्वीट कैसे कॉपी करेंगे। तो यहाँ व्हाट्सएप खोलिए पहले आप, एक डॉक्यूमेंट है नीचे कोरोना वायरस ट्वीट के नाम से, इसे आप डाउनलोड कर लें पहले। परमिशंस जो हैं इसकी अलो कर दीजिए आप। यहाँ डॉक्यूमेंट आपका डाउनलोड हो गया, इसे प्रेस करके खोल लीजिए। तो आपको यहाँ कई ऐप्स दिखाई देंगे, जिन ऐप्स में आप ये खोलना चाहते हैं। ये डॉक्स ऐप हो सकती है, ऑफिस सूट प्रो भी या डब्ल्यू पी एस ऑफिस भी आपके मोबाइल में हो तो आप इससे भी ओपन कर सकते हैं। आइए इसे ओपन करते हैं। डब्ल्यू पी एस ऑफिस में यहाँ ऐड को बंद कर दीजिए। यहाँ आपको ये ट्वीट मिलेंगे। तो सबसे पहले हम ये ट्वीट को कॉपी करने के लिए वही अपनी उंगली को प्रेस करके रखेंगे। तो यहाँ दो हैंडल आपको दिखाई देंगे, एक हैंडल को आप नीचे ले जाइए और एक हैंडल को ऊपर। जितना टेक्स्ट आपने कॉपी करना है वो सिलेक्ट हो गया है और यहाँ आपको कॉपी बटन पर प्रेस करना है। अब आपका टेक्स्ट कॉपी हो गया है। अब हमें वापस ट्विटर पर जाना है, तो यहाँ पे ट्विटर खोल लीजिए अपनी और यहाँ दोबारा आपको नीले सर्कल में जो पंख का आइकन है इस पर प्रेस करना है और यहाँ वही दोबारा आप प्रेस करके रखिए।
और पेस्ट पे प्रेस कर दीजिए। और ये कुछ हैशटैग हैं, ये इसमें दिखाई दे रहे हैं आपको। आप ये इन पे ट्रेंडिंग है, ये आपको दिखाई दे रहे हैं, आप इनको भी चूज़ कर सकते हैं। अब बैक चले जाएंगे हम एक बार, यहाँ आपको पूरा मैसेज दिखाई देगा। इसमें हम थोड़ा और सुधार कर सकते हैं, इसमें कुछ ऐड कर सकते हैं। तो स्टे होम स्टे सेफ के बाद हम एंटर करेंगे और लिखेंगे स्टे हेल्थी। इसके बाद आप ट्वीट पे प्रेस कर दें तो आपका ट्वीट एक जेन्युइन ट्वीट होगा और कोई कॉपी पेस्ट नहीं दिखाई देगा आपका, और रैंकिंग में भी आएगा। दोस्तों अगला तरीका है, यदि आपको व्हाट्सएप पे कोई लिंक प्राप्त हुआ है, जिस तरह आपको यहाँ एक लिंक दिखाई दे रहा है, तो ये गूगल ड्राइव का लिंक है। यहाँ पर कोई फाइल पड़ी हुई है जिसे आप डाउनलोड करके उसमें से कुछ भी टेक्स्ट कॉपी करके ट्वीट कर सकते हैं। तो इस लिंक को हम पहले ओपन करते हैं। जब आप इसको ओपन करेंगे तो ये फाइल आपकी गूगल ड्राइव में खुल जाएगी और कभी-कभी आपकी ये फाइल आपके ब्राउज़र में भी खुल सकती है। तो यहाँ पर आपका डाउनलोड आइकन बना हुआ है, आप इसे प्रेस कर दीजिए तो आपकी ये फाइल ड्राइव में या ब्राउज़र में खोलने के लिए पूछ रहा है। अगर आप इसको ड्राइव में खोलना चाहते हैं तो ड्राइव पे प्रेस कीजिए। जब आप ड्राइव में प्रेस करेंगे तो आपके यहाँ ईमेल अकाउंट पूछेगा, तो आप एक ईमेल अकाउंट बता दीजिए। अब आपकी ये फाइल गूगल ड्राइव में ओपन हो गई। हो सकता है आपकी गूगल ड्राइव अपडेट ना हो, सबसे पहले आप उसे अपडेट कर लें, उसके बाद ये फाइल आपकी उसमें ओपन हो जाएगी। और यहाँ से आप पहले की तरह आप अपना प्रेस करके टेक्स्ट सिलेक्ट कर लें और कॉपी कर लें। यहाँ आप ट्विटर पे जाएंगे और प्लस आइकन को दबाएंगे और यहाँ पेस्ट करेंगे और यहाँ कुछ भी ऐड कर सकते हैं हम। और यहाँ ट्वीट पे आपको प्रेस करना है, आपका ट्वीट कॉपी हो गया है। यहाँ आपको मैं ये बता दूँ, जब आप ब्राउज़र में ओपन करेंगे तो यहाँ आपको एक डाउनलोड आइकन मिलेगा, इस पे आपको प्रेस करना है। तो आपकी फाइल ओपन विद पूछेगी, ड्राइव या क्रोम, आपको क्रोम पे करना है। इसके बाद आपकी ये फाइल यहाँ डाउनलोड होने के लिए पूछेगा। मैंने ये फाइल पहले भी डाउनलोड कर ली थी, इसे दोबारा डाउनलोड करते हैं। जब आप इसे डाउनलोड करेंगे तो इस तरह लिखा आएगा और यहाँ ओपन पे आप क्लिक कीजिए, ओपन भी हो जाएगी। नहीं तो आप अपने फाइल एक्सप्लोरर में जाएंगे, यहाँ पर ये फाइल मैनेजर में जाएंगे, आपने फाइल एक्सप्लोरर, फाइल मैनेजर इस नाम से किसी भी नाम से हो सकता है। यहाँ आप फोल्डर आइकन को प्रेस करेंगे या नीचे डाउनलोड्स का दिखाई दे दिया आपको corona virus tweets to doc, या हम फोल्डर आइकन पर क्लिक करेंगे, सबसे ऊपर डाउनलोड का फोल्डर है, आप इसे ओपन कर लीजिए। ट्वीट का डॉक्यूमेंट दिखाई दिया कोरोना वायरस ट्वीट्स, तो इसे आप ओपन कर लीजिए।
यहाँ ऐड को बंद कर दीजिए। यहाँ आपकी वो फाइल खुल गई और पहले की तरह आप इसको यहाँ कॉपी कर लें। कॉपी करने का तरीका यही है, आप इसे प्रेस करके रखेंगे, दो हैंडल मिलेंगे, एक हैंडल को ऊपर ले जाएं और एक हैंडल को नीचे ले जाके कॉपी प्रेस कर दें और आपको ट्वीट पर जाना है। और यहाँ आप अपना सर्कल में जो प्लस आइकन है इसको दबाएंगे और यहाँ प्रेस करेंगे पेस्ट। पेस्ट के बाद आप इसमें कुछ भी एडिशन कर सकते हैं। यहाँ मैं ट्रेनिंग पर्पज़ के लिए एक्स वाई जेड लिख देता हूँ और यहाँ ट्वीट कर दीजिए। अब आप होम पे प्रेस करेंगे तो सबसे ऊपर आपका ये ट्वीट दिखाई देगा। अब आपने तीन चार ट्वीट करे हैं सेम सेम, तो ये सब आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं। अब आपको बताते हैं कि व्हाट्सएप पे कोई फ़ोटो को आप ट्वीट कैसे करेंगे। पहले आप अपनी व्हाट्सएप ओपन कीजिए, जो मैसेज आपको मिला है आप उसे डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद आप अपनी गैलरी में जाएंगे। गैलरी में आपको ये फ़ोटो दिखाई देगा। इस फ़ोटो को आप सेंड आइकन पे क्लिक कीजिए और यहाँ आपको एक डायरेक्ट मैसेज के नाम से ट्विटर का आइकन दिखाई देगा। थोड़ा आगे चलेंगे आपको दिखाई देगा ट्वीट के नाम से। आपको इस ट्वीट वाले पे प्रेस करना है और यहाँ आप अपनी ऐप में खोलिए और यहाँ पर आपको एक कमेंट ऐड करना है, यानी आप कुछ भी लिख सकते हैं और यहाँ आप ट्वीट प्रेस कर दीजिए। तो इस तरह आप इमेज के साथ ट्वीट कर सकते हैं। आप ट्विटर में जाके देखते हैं हम, ये देखिए ये मैसेज यहाँ पे आ गया है विद कमेंट। अगर आप किसी का ट्वीट कॉपी करना चाहते हैं, मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए मैं अपना ट्वीट ही कॉपी करना चाहता हूँ और इसी को वापस भेजना चाहता हूँ, तो इसके लिए आपको इस सेकंड आइकन है इस पे प्रेस करना होगा। यहाँ दो ऑप्शन खुलेंगे, retweet, retweet with comment. आपको retweet with comment press करना है। जब आप कमेंट के साथ किसी का रिट्वीट करते हैं तो ये रैंकिंग में आता है और ज़्यादा इफेक्टिव रहता है और ट्रेंड में भी आता है। तो यहाँ अगर मान लीजिए कोई आपका ट्रेंड चल रहा है, मान लीजिए हैश टैग कोरोना वायरस, तो आप यहाँ पर हैश टैग कोरोना वायरस भी आप पेस्ट कर सकते हैं कॉपी करके, या आप मैनुअली टाइप कर सकते हैं हैश कोरोना वायरस। यहाँ कोरोना वायरस आपको दिखाई दे रहा है ट्रेंडिंग में, आप इसे प्रेस करके कंप्लीट कर सकते हैं और बस आपको रिट्वीट पे प्रेस करना है।
इसे देखने के लिए दोबारा आप होम आइकन को प्रेस कीजिए और यहाँ आपको आपका retweet दिखाई देगा। Neeraj हरियाणवी ने Neeraj हरियाणवी को ही retweet किया है। आप किसी और को ट्वीट कर सकते हैं इस तरह। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट कीजिए।
बच्चों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे channel tech tutorial Hindi HD को यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें और उस पर अगर कोई आपको समस्या है तो कमेंट भी करें। धन्यवाद।